कम सामग्री से शाही पनीर घर पे बना सकते हो आप restaurant style shahi paneer vlog के साथ। हेलो दोस्तों तो कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे और आज के व्लॉग में। व्लॉग के साथ में एंड तक बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से जाके चैनल सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को दबाना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट ज़रूर करें। जी दोस्तों, देखो कम सामग्री में आप अपने घर पे शाही पनीर रेस्टोरेंट जैसा बना सकते हो। चार पाँच लहसुन की कली लेनी है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लेना है और रेड मिर्च लेनी है जिसको पानी में गला देना। और चार बड़े बड़े प्याज ले लिए हैं मैंने, स्लाइस में काट दिए हैं और दो नॉर्मल साइज़ की दो टमाटर ले लिए हैं और छः काली मिर्च और चार लौंग ले लिया है। और कढ़ाई में ले लिया है थोड़ा सा ऑयल। ऑयल के साथ में इन सभी चीज़ों को अपन फ्राई करेंगे। फ्राई करने का मतलब है कि कच्चापन दूर हो जाएगा इनका, तो सब्ज़ी स्वादिष्ट बनेगी। ये लहसुन की कली है, मैंने ऑयल में डाल दी है। गैस की आंच बिल्कुल कम रखना है, स्लो आंच पे ही इनको फ्राई करना है। और ये अदरक का पीस डाल दिया है, छोटे छोटे पीस। हल्का सुनहरा होने पे अपन हल्का सुनहरा कर लेते हैं इनको। ये देखो हल्का सुनहरा हो गया है लहसुन। और अब डालते हैं अपना प्याज के स्लाइस। चार नॉर्मल साइज़ के मैंने प्याज ले लिए हैं और इनको स्लाइस में कट कर लिया है और अब इनका फ्राई कर लेते हैं जो इनका कच्चापन दूर हो जाएगा। ऑयल में इनको भी साथ, मैं सभी चीज़ों को एक साथ फ्राई कर रही हूँ। आप अलग-अलग भी इसका पेस्ट डाल सकते हो, लहसुन और अदरक का पेस्ट बना के अलग डाल सकते हो और प्याज को भी पेस्ट बना के आप अलग फ्राई करके अलग डाल सकते हो। मैं इन सभी का साथ में ही फ्राई करके, और ये रेड मिर्च ली है मैंने, इनको पंद्रह मिनट के लिए मैंने पानी में भिगो दिया था तो एकदम अच्छे से फूल गई है। इनको भी एक साथ में फ्राई कर देते हैं तो इनका भी कच्चापन दूर हो जाएगा। ये नॉर्मल साइज़ के मैंने दो टमाटर ले लिए हैं, इनको आगे पीछे से थोड़ा सा कट कर लेना है और गैस के ऊपर एक जाली रख के इनको थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करोगे तो इनका स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। आप पानी में बॉईल भी कर सकते हो, मैं रोस्ट करके फिर इनका पेस्ट बनाऊंगी, दूर हो जाएगा, या फिर ऐसे ही आप ग्रेवी बना सकते हो।
इनका कच्चापन।
इधर मेरे एक साइड में ये रोस्ट हो रहा है, पाँच मिनट के लिए मैं इनको अच्छे से रोस्ट कर दिया। अब मैं इनको मिक्सी के जार में डाल देती हूँ।
आप इनको रोस्ट करके फिर पेस्ट बनाओगे तो इतना शानदार बनेगा ना, ग्रेवी बनेगी आपकी शानदार। कच्चापन भी नहीं आएगा और रेस्टोरेंट से भी शानदार सब्ज़ी बनेगी आपकी, लाजवाब, खाते खाते रह जाओगे आप। अंगुली मत चबा देना। और ये चार लौंग और छः सात काली मिर्च लिए है मैंने, इनको भी मिक्सी के जार में डाल देती हूँ। इन्हीं के साथ में ये पीसा जाएगा। मैं गरम मसाला यूज़ नहीं करूँगी। ये मैंने पीस लिया है मेरा प्याज, लहसुन, अदरक और रेड मिर्ची का पेस्ट बन गया है। ये टमाटर मैंने सेके थे गैस पे, जाली रख के तो ये मैंने छील दिया है। अभी ले लेते हैं अपना ऑयल। ऑयल ले लिया है मैंने। अपने हिसाब से आप ऑयल डाल देना। ये मैंने ऑयल डाल दिया है कढ़ाई में। ये ले लिया है मैंने एक कटोरी में रेड मिर्ची और स्वाद अनुसार नमक, हल्दी और धनिया का पाउडर। इनमें थोड़ा सा पानी मिला के इन गोल बना दिया है और इनको डाल दिया है कढ़ाई में। ये मसाला पकने के बाद में ये देखो मेरा अच्छे से तेल छोड़ दिया है मसाला। कितना अच्छा तेल छोड़ दिया ये देखो। तेल छोड़ने के बाद में अच्छा सा पक जाए, तेल छोड़ने के बाद में देखो चारों साइड में तेल दिख रहा होगा आपको। और अभी मैं डाल रही हूँ ये प्याज, लहसुन, अदरक और रेड मिर्ची का जो पेस्ट बनाया था मिक्सी में, ये डाल देते हैं। ये डाल दिया। कोई काजू वगैरह की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको shahi paneer में। एकदम लाजवाब restaurant style बन रहा है। बहुत स्वादिष्ट बनता है। आप एक बार ट्राई ज़रूर करना इसको। ये देखो, मैंने इसको मिक्स कर दिया है। कितना शानदार लुक दिख रहा है इनका। बहुत ही शानदार। आप खाओगे ना तो खाते खाते रह जाओ। ये मैंने दो टमाटर लिए थे तो इनका भी पेस्ट बना दिया है। अभी इन टमाटर के पेस्ट को भी अंदर डाल देते हैं। ये देखो, टमाटर के जो पेस्ट था, इनको भी अंदर डाल दिया है। तो अभी इनको थोड़ा सा ये देखो बॉईल हो रही है। देखो किस तरह से बुलबुले उठ रहे हैं कढ़ाई से। ये अपनी ग्रेवी तैयार हो गई है। कोई काजू था ना कोई कुछ भी न था। कम सामग्री में अपनी शानदार सब्ज़ी बना सकते हो। और ये मैंने छोटे छोटे पनीर के पीस काट दिए हैं। कट कर दिए, ये देखो छोटा छोटा पनीर कट कर लिया है। अपने हिसाब से आप काट सकते हो। मैंने इस बिल्कुल छोटा साइज़ में काटा है। एक एक इंच से भी आधा इंच होगा। ये इसमें मिला दिया है। कोई ऑयल वगैरह में फ्राई नहीं करा है मैंने इनको, पनीर को।
पैकेट से लिया और कट करा और
मैं ये मैंने थोड़ी सी मलाई ली है। मलाई को पहले चम्मच से फेंट लेते हैं, फिर कढ़ाई में मिला देते हैं।
ऐसे चम्मच से, स्पून से इसको करके इसमें डाल देते हैं। ये थोड़ा सा दही लिया है मैंने। शाही का मतलब होता है राजा महाराजाओं की सब्जी। तो ये हो गई मेरी शाही पनीर की सब्जी कंप्लीट। आपके पास में मलाई हो तो ठीक, नहीं हो तो कोई ज़रूरी नहीं है डालने का, मैंने वैसे ही डाला था। इसका जो अगर तीखापन होगा तो भी दूर हो जाएगा और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। ये देखो ग्रेवी में कितना मस्त लग रहा है, कितनी मस्त सब्जी बन के तैयार हो गई है मेरी। थोड़ी देर इनको और गैस पे पड़ा रहने देते हैं, पकने देते हैं। हम्म। बोल रही हूँ। पाँच मिनट के लिए और इसको गैस पे पड़ा रहने देते हैं। ये देखो बॉयल उठ गया है, तो बॉयल हो रहा है तब तक क्या है पनीर में थोड़ा मसाला मिक्स हो जाएगा। ये देखो मैंने परोस दिया है। पनीर का ऊपर मैंने गार्निश कर दिया है और परोस दिया है अपनी थाली और घी से चुपड़ी हुई रोटी भी साथ में। इतना मस्त लग रहा है। और ये मेरी चपाती है जो घी से घी लगा हुआ है इनके ऊपर और पापड़ भी है। तो जिसको भी खाना है वो आ सकता है। एकदम restaurant style shahi paneer और घी से चुपड़ी हुई रोटी, चपाती। तो शाही पनीर और चपाती और पापड़ हमारा तैयार है, हमारा खाना लग चुका है। बहुत ही शानदार दिख रही है सब्जी शाही पनीर की, एकदम मस्त लग रहा है ये। दिखने में बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही अच्छी लग रही है। तो खाने में तो आप बता ही सकते हो। और हमने परोस दिया है अपना खाना, अभी हम खाएंगे खाना शाही पनीर और बटर के साथ में चुपड़ी हुई रोटी, चपाती और छाछ भी है। कम सामग्री में आप अपने घर पे शाही पनीर किस तरह से बना सकते हो, ये
कम सामान के साथ में आप रेस्टोरेंट होटल जैसा शाही पनीर बना सकते हो अपने घर पे। और बने रहो व्लॉग के साथ में फ्रेंड्स एंड तक। और हम खा रहे हैं अपना खाना, पापड़ भी है हमारे खाने में। तो मिलते हैं अगली।